हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का welcome है। दोस्तों, फ्लाइट और ट्रेवल्स को लेकर कुछ बहुत ही अहम अपडेट है, उसको लेकर बात करेंगे। यूएसए को लेकर बहुत ही जरूरी अपडेट है। इसके अलावा दोस्तों सऊदी अरब को लेकर अभी क्या कुछ अपडेट आई है उस पर भी बात करेंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों आप सबसे एक छोटी सी अपील है, अगर आप फ्लाइट और ट्रेवल्स की खबरों से लगातार जुड़े रहना चाहते हैं तो अभी आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हाँ, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं, जिससे जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो सबसे पहले दोस्तों जो अपडेट आई है वो यूएसए से आई है, यानी अमेरिका से आई है। तो अमेरिका ने बड़ा फैसला करते हुए तमाम तर जो पाबंदियां थी फ्लाइट से वो हटाने का फैसला किया है। हवाई मार्ग और इसके अलावा सड़क मार्ग को ओपन करने का फैसला किया है 8 नवंबर से। जो भी लोग फुली वैक्सीनेटेड हैं वो लोग अब यूएसए के लिए ट्रेवल कर सकेंगे 8 नवंबर से। यूएसए की गवर्नमेंट ने बड़ा फैसला किया है। यूएस के जो व्हाइट हाउस है उसके असिस्टेंट सेक्रेटरी जो है, प्रेस सेक्रेटरी जो है केविन मुनोज, उन्होंने जानकारी दी है कि यूएसए ओपन करने जा रहा है 8 नवंबर से उन सभी लोगों के लिए जो लोग फुली वैक्सीनेटेड हैं, जिन्होंने कोरोना की कंप्लीट डोज ले रखी है, वो लोग 8 नवंबर से यूएसए में एंट्री कर सकते हैं हवाई मार्ग से भी, इसके अलावा सड़क मार्ग से भी एंट्री कर सकते हैं। 72 घंटे के अंदर एंट्री से उनको पीसीआर टेस्ट कराना होगा और जो भी प्रोटोकॉल है कोरोना को लेकर उसका पालन करना होगा। इसका बड़ा फायदा होने जा रहा है जो चीन के नागरिक हैं, इसके अलावा भारत के, दक्षिण अफ्रीका के, ब्राजील के, ईरान के, ऐसे करके लगभग 33 देश हैं जिन लोगों को अब Direct Entry की परमिशन होगी 8 नवंबर से, अगर उन्होंने कोरोना वैक्सीन की कंप्लीट डोज लगवा रखी है। जो वैक्सीन यूएसए ने अप्रूव्ड की हुई है, WHO ने अप्रूव्ड की हुई है, वो वैक्सीन अगर उन्होंने लगवा रखी है तो अब हवाई मार्ग से, इसके अलावा सड़क मार्ग से भी एंट्री कर सकते हैं। कई सारे देशों को इसका लाभ होने जा रहा है। 8 नवंबर से यूएसए ट्रेवल रिस्ट्रिक्शन हटा रहा है। तो लगातार अच्छी खबरें आ रही हैं दोस्तों फ्लाइट को लेकर। अब पिछले दिनों काफ़ी कुछ कोशिशें हुई हैं। आइटा ने बोस्टन अमेरिका में मीटिंग की थी, जो सालाना मीटिंग हुई थी, वो मीटिंग हुई थी 3 अक्टूबर से 5 अक्टूबर के दरमियान, जिसमें कई सारे देशों से रिस्ट्रिक्शन हटाने की अपील की गई थी। तो अब यूएसए ने भी रिस्ट्रिक्शन को हटाने का फैसला किया है 8 नवंबर से और Direct Entry के लिए परमिशन दी है जो भी लोग फुली वैक्सीनेटेड हैं उनके लिए। अब बात करते हैं दोस्तों सऊदी अरब को लेकर। तो सऊदी हुकूमत ने भी कल बड़ा अनाउंसमेंट करते हुए कोरोना से संबंधित तमाम तर पाबंदियों को हटाने का फैसला किया है 17 अक्टूबर से। आ, मास्क को लेकर, इसके अलावा सोशल डिस्टेंसिंग को लेकर और भी कई सारी जो पाबंदियां थी कोरोना से संबंधित उसको हटाने का फैसला किया है 17 अक्टूबर से। अब सोशल डिस्टेंसिंग का आपको पालन नहीं करना होगा, चाहे आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर हो, ओपन प्लेस पे हो या इसके अलावा रेस्टोरेंट में हो, सिनेमा में हो या और कई सारे जगहों पर हो, वहां पर आपको सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं करना होगा। शादियों से संबंधित संख्या को लेकर जो कुछ पाबंदियां थी उसको भी हटा लिया गया। इसके अलावा मास्क को लेकर भी जो पाबंदियां थी, अनिवार्यता थी, उसको भी कुछ शर्तों के साथ में हटा लिया गया है। तो कोरोना से संबंधित जो पाबंदियां थी वो सऊदी हुकूमत के द्वारा हटा लिया गया है सत्रह अक्टूबर से। अगर दोस्तों फ्लाइट की बात करें इंडिया सऊदी अरब फ्लाइट को लेकर, तो इंडिया और सऊदी अरब के दरमियान फ्लाइट चल रही है, लेकिन अभी इंडिया में जो लोग वैक्सीन लगवा चुके हैं उनको डायरेक्ट सऊदी अरब में एंट्री करने के लिए परमिशन नहीं मिली है, क्योंकि अब सऊदी हुकूमत की तरफ से कोरोना से संबंधित तमाम तर पाबंदियां हटा ली गई हैं। कोरोना के केस भी बहुत कम आ रहे हैं, तो निश्चित तौर पर ऐसी उम्मीद की जा रही है कि इस महीने में शायद फ्लाइट को लेकर भी सऊदी हुकूमत कोई अनाउंसमेंट कर दे उन लोगों के लिए जो लोग होम कंट्री में वैक्सीन लगवा चुके हैं। बहरहाल अभी इंडिया से आप सऊदी अरब अगर जाना चाहते हैं तो वाया दुबई होकर, वाया नेपाल होकर सऊदी अरब जा सकते हैं। बहुत सारे लोग जा रहे हैं, लेकिन आपको कुछ बातों का ध्यान रखना। अगर आप इंडिया से सऊदी अरब जा रहे हैं वाया दुबई होकर या वाया नेपाल होकर, तो आप अपना वैक्सीन सर्टिफिकेट का रजिस्ट्रेशन ई सर्विस पोर्टल पर जरूर कर दें, वहां अप्रूव्ड हो जाए। ये बहुत ही ज़रूरी है आपके लिए, तभी आप वैक्सीनेटेड माने जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें आप ज़रूर कर लेंगे अगर आप इंडिया से सऊदी अरब जा रहे हैं वाया दुबई होकर या वाया नेपाल होकर। और जब आप नेपाल पहुंच जाएं, जब आप दुबई पहुंच जाएं और दुबई से या नेपाल से जब आपकी फ़्लाइट हो सऊदी अरब के लिए, तो उससे बहत्तर घंटे के अंदर आप अपना रजिस्ट्रेशन मुकीम पोर्टल पर भी अराइवल रजिस्ट्रेशन आपको करना होगा, उसका आप भी प्रिंट आउट अपने साथ में ले लेंगे, फिर आप सऊदी अरब के लिए ट्रेवल करेंगे। तो बहरहाल दोस्तों फ्लाइट को लेकर आगे कोई अपडेट होगी इंडिया से सऊदी अरब के लिए उन लोगों के लिए जो लोग इंडिया में वैक्सीन लगवा चुके हैं, अगर कोई अपडेट होगी उनके लिए तो वो आप तक पहुंचाई जाएगी। इसके लिए आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, गुड बाय।